दोस्तों ये है बजाज की तरफ से आने वाली सबसे बेहतरीन 400 सीसी टूरिंग बाइक है। ये 400 सीसी के अंदर अकेला एक ऐसा बाइक है जो कि अंडर 3 लाख में मिल जाता है। आज हम 2022 bajaj dominar 400 का पूरा डिटेल में Review देने वाला हूँ। इसका On Road Price कितना है, इसमें क्या क्या नया अपडेट आया है, Mileage कितना मिलेगी, क्या क्या फीचर्स मिल जाती है, टॉप स्पीड कितनी है, सब कुछ जानेंगे आज हम इस Video में। तो Video को लास्ट तक ज़रूर देखना और जो लोग चैनल पे नए हो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी तरह की बाइक रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव Video आपसे पहुंचा सकूँ। Very special thanks to S L Bajaj Maheshtala. अगर आप Kolkata में या फिर Kolkata के आसपास किसी भी जगह में रहते हो तो स्क्रीन पे आ रही नंबर पे कॉल कीजिए। सबसे पहले चाबी से शुरुआत करते हैं। यहाँ पर आपको प्रीमियम वेब की मिल जाती है केटीएम कंपनी की तरह। जैसे कि यह टूरिंग बाइक है इसलिए यहाँ पर आपको एक बड़ा सा ट्रांसपेरेंट विंडशील्ड दिया गया है और यहाँ पर डुअल टोन कलर में नकल गार्ड मिल जाती है जो दिखने में काफ़ी बढ़िया लग रही है। नंबर प्लेट लगाने की जगह यहाँ पर एक यूनिक शेप में फुल्ली एलईडी हेडलाइट मिल जाता है। इसका दोनों तरफ एलईडी डीआरएल दिया है और मिडिल में हाई बीम और लो बीम का सेटअप दिया है। इसका लाइट देखिए दोस्तों, आप लोगों को जलाकर दिखाती हूँ। यहाँ पर रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलाइट होने के बावजूद भी पावरफुल है इसका हेडलाइट। साइड में एलईडी में टर्न इंडिकेटर दिया है। इसमें हैजार्ड का फंक्शन नहीं मिलेगा, वो आपको आफ्टर मार्केट इंस्टॉल करना पड़ेगा। इसका फ्रंट मार्क गार्ड भी डुअल टोन कलर में मिल जाता है। सामने की तरफ बॉडी कलर दिया है और पीछे पूरा ब्लैक दिया है और ये काफ़ी नीचे तक एक्सटेंड करा हुआ है। दोस्तों इसमें आपको 43 mm का अपसाइड डाउन फॉक सस्पेंशन दिया है और इसका ट्रैवल है 135 mm। यहाँ पर एंडुरेंस का ब्रांडिंग देखने को मिलता है, मतलब ये सस्पेंशन एंडुरेंस कंपनी की तरफ से आती है। दोस्तों इस बाइक में आपको मशीन कट एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाता है जो कि इसका प्राइस रेंज में आपको किसी भी बाइकों में देखने को नहीं मिलेगी। इसका टायर का ग्रिप देखिए, कितना बढ़िया टायर ग्रिप मिल जाता है इसमें और काफ़ी चौड़ी भी है ये टायर। फ्रंट में एमआरएफ कंपनी का रेब्स टायर यूज़ हुआ है जो कि प्रीमियम बाइकों में दिया जाता है और इसका सेक्शन है 110/70 और 17 इंचेस का व्हील साइज दिया है। फ्रंट में कितना बड़ा डिस्क मिल जाता है यहाँ पर, जिसका साइज है 320 mm और ये डुअल चैनल एबीएस के साथ आती है। इसमें बाइब्री कंपनी का ब्रेक कैलिपर यूज़ हुआ है जिसका ब्रेकिंग बहुत ही तगड़ा मिल जाता है। मैं पर्सनली इस बाइक को चलाकर आप लोगों के पास ये Review लेकर आया हूँ। अब दोस्तों इसका साइड में चले आते हैं। साइड में देखोगे तो ये बहुत ही ह्यूज एंड बल्कि दिखेगी। ऑब्वियसली दोस्तों ये बल्कि है ही क्योंकि इसका कर्व वेट है 193 केजी, लगभग क्लासिक 350 की तरह। dominar 400 का व्हील बेस है 1453 mm एंड इसका ग्राउंड क्लियरेंस है 157 mm, जो कि थोड़ा कम लगा मुझे। यहाँ पर सिल्वर कलर में मेटल का इंजन गार्ड मिल जाता है और साइड में फाइबर का कवरिंग किया हुआ है जिससे पूरा चारों तरफ से ये प्रोटेक्टेड रहे। यहाँ पर एक बड़ा सा रेडिएटर मिल जाता है क्योंकि ये लिक्विड कूल इंजन है और यह है इसका कूल एंड लेवलर। यहाँ पर फुल्ली ब्लैक कलर में इंजन देखने को मिल जाता है। अब इसका इंजन स्पेसिफिकेशन जान लेते हैं। इसमें 373 CC single cylinder liquid cooled 4 valve FI engine मिल जाता है जिसका मैक्सिमम पावर है 39.42 brake horse power and 35 newton metre का मैक्सिमम टॉर्क निकलती है इंजन और ये 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ आते हैं। इस बाइक का टॉप स्पीड है 165 किलोमीटर पर आवर की।
यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड इंजन गार्ड मिल जाती है और इसी के साथ ही ये इसका रेडिएटर गार्ड भी दिया हुआ है। सिल्वर कलर में brake lever, adjustable pillion foot rest और ये इसका रियर ब्रेक ऑयल डालने का जगह, ब्लैक कलर में पिलियन फुट पेग। यहाँ पर डुअल बैरल एग्जॉस्ट देखने को मिल जाती है इस नया मॉडल में। बाकी इसके एग्जॉस्ट साउंड पहले से काफ़ी ज़्यादा लाउड कर दिया गया है। दोस्तों अब देर किस बात की, अब इसके एग्जॉस्ट साउंड सुन लेते हैं। दोस्तों कैसा लगा इसका एग्जॉस्ट साउंड हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना, और वीडियो अभी तक अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना। रियर में 230 mm का डिस्क दिया है और यहाँ पर बाइब्री कंपनी का ब्रेक कैलिपर यूज हुआ है। पीछे भी आपको एम आर एफ रेप्स का टायर मिल जाता है, जिसका सेक्शन है बहुत ही मैसिव 150 बाई 60 17 इंचेस का टायर दिया है, जो कि ट्यूबलेस एंड साथ ही साथ रेडियल भी है। दोस्तों रियर में multi step adjustable monoshock with nitrox suspension मिल जाता है, जिसका व्हील स्ट्रोक है 110 mm। यहाँ पर सस्पेंशन को प्रोटेक्ट करने के लिए एक गार्ड लगी हुई है, जिससे सस्पेंशन में धूल मिट्टी ना जाए। साइड में d400 की ब्रांडिंग, इसमें पीछे ग्रैब हैंडल के साथ एक बड़ा सा टॉप रैक मिल जाता है कंपनी की तरफ से, और ये काफ़ी मजबूत भी है। यहाँ पर आपको एक छोटा सा बैकरेस्ट भी मिल जाता है। अब इसका पीछे का टेल लाइट्स देख लेते हैं। पीछे काफ़ी ब्राइट एलईडी में स्प्लिट टाइप टेल लाइट देखने को मिल जाती है। साइड में LED turn indicator, LED number plate light, number plate लगाने की जगह, रिफ्लेक्टर। बाइक के इस साइड आओगे तो देखोगे यहाँ पर कंपनी फिटेड साड़ी गार्ड मिल जाता है और यहाँ पर ओपन चेन कवर भी दिया हुआ है, जिसको आप हर 400 किलोमीटर के बाद क्लीन करना पड़ता है। टायर में हवा भरने का इंस्ट्रक्शन, 6 स्पीड गियर बॉक्स का स्टिकरिंग, इसमें आपको side stand engine cut off sensor भी मिल जाता है, लेकिन इस बाइक में आपको डबल स्टैंड नहीं मिलेगी, ये इसका एक ड्रॉबैक है। लेकिन आप चाहो तो बाद में फिटिंग करवा सकते हो किसी भी शॉप से। दोस्तों dominar 400 में स्टेप सीट दिया हुआ है, जिसका सीटिंग कंफर्ट काफ़ी बढ़िया मिल जाता है राइडर एंड पिलियन दोनों के लिए ही। डोमिनार का ब्रांडिंग भी सीट में मिल जाता है। इसमें कंपनी से ही टैंक पैड लग के आती है। इसका फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 13 लीटर्स और इसका सिटी में Mileage है 25 टू 28 kmpl और हाईवे में 30 kmpl आराम से दे देता है। टैंक के ऊपर 3D में डोमिनार का ब्रांडिंग, ब्लैक कलर में फ्यूल लीड ओपनर। इस बाइक में आपको फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है, जो दोनों पार्ट में आती है और एक पार्ट टैंक के ऊपर दिया है। यहाँ पर आरपीएम मीटर दिया है। इस साइड स्पीडोमीटर, फ्यूल गॉज देखने को मिल जाता है। यहाँ पर engine kill switch, side stand down, इस तरह की सारी इन्फॉर्मेशन इसमें शो करेगा। यहाँ पर engine malfunction signal light, high beam signal light, neutral signal, check engine light, error signal, RPM limiter इसमें आप देख पाओगे।
यहाँ पर एक यूएसबी चार्जिंग सॉकेट भी मिल जाता है और ब्लैक कलर में यहाँ पर नॉर्मल हैंडल बार मिल जाता है। टैंकी ऊपर इस छोटी सी डिस्प्ले में gear position indicator, odometer, time, trip meter, ये सारे इन्फॉर्मेशन इसमें देख पाओगे। अब दोस्तों इसका स्विचेस देख लेते हैं। हैंडल की लेफ्ट हैंड साइड में pass switch, high beam, low beam, indicator and नीचे हॉर्न का बटन दिया है। काफ़ी लाउड हॉर्न मिलता है इसमें। इस साइड इंजन किल स्विच, नीचे auto headlight on off switch and self start का बटन मिलता है। इसके जो साइड मिरर है वो भी यहाँ पर काफ़ी यूनिक एंड स्टाइलिश मिलते हैं। मिरर का नीचे वाला पार्ट फाइबर में दिया है। दोस्तों अब इस बाइक का प्राइस जान लेते हैं, क्योंकि मेन बात तो इसका प्राइस ही है, है ना। इतना बढ़िया फीचर लोडेड बाइक होने के बावजूद भी ये Kolkata में On Road Price पड़ेगा two lakh seventy four thousand rupee. तो फिर देर किस बात की दोस्तों, अगर आप बाइक से टूरिंग वगैरह करते हो सिंगल या फिर पिलियन के साथ, तो जल्दी OSL Bajaj से कांटेक्ट करके इस बाइक को खरीद लो। यहाँ पर बजाज की सारी लेटेस्ट बाइक अवेलेबल रहता है ऑल टाइम। अगर आपका सिटी का On Road Price जानना है तो हमें जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं रिप्लाई कर दूंगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले Video में। जय हिंद, वंदे मातरम।